आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस सवाल में हमें दिया है कि दो व्यक्ति जो है एक टॉवर की विपरीत दिशाओं में खड़े हैं। वो टॉवर के शीर्ष से उन्नयन कोण जो है क्रमशः 30 डिग्री और 45 डिग्री मापते हैं। यदि टॉवर की ऊंचाई 50 मीटर है तो दोनों व्यक्तियों के बीच की दूरी कितनी होगी, ये हमें ज्ञात करना है। तो मान लेते हैं कि ये हमारा टॉवर है, ये हमारा टॉवर है और इसकी ऊंचाई हमें दे रखी है, ये टॉवर की ऊंचाई दे रखी है 50 मीटर और इसके दोनों दोनों तरफ विपरीत ओर खड़े हैं लोग और इन्होंने जो ये उन्नयन कोण मापा है वो क्रमशः 30 और 45 है। तो ये हमारा हो गया 45 डिग्री और ये हमारा हो गया 30 डिग्री। तो ये वाला जो है ए बी सी डी, तो हमारा जो बी सी लेंथ है, बी सी बराबर हो जाएगा ऊंचाई यानी कि 50 गुणे कॉट 45 डिग्री। उसी तरह हमारा सी डी जो लेंथ है, सी डी लेंथ वो बराबर हो जाएगा ऊंचाई यानी 50 50 गुणे कॉट कॉट 30 डिग्री। अब हमें ये बी डी दूरी निकालना है कि इन दोनों के बीच की दूरी क्या होगी, तो हमारा हो जाएगा B C plus C D बराबर, इन दोनों में से हम 50 कॉमन ले लेते हैं तो 50 कॉमन हो गया, तो ये हो जाएगा कॉट 45 डिग्री प्लस कॉट 30 डिग्री, ये हमारा हो जाएगा बराबर 50 गुणे एक प्लस रूट तीन, कॉट तीस के का मान होता है रूट तीन, तो ये हो जाएगा हमारा बराबर 50 ब्रैकेट में एक प्लस एक प्लस रूट तीन मीटर। तो दोनों के बीच की दूरी जो है वो 50 धन एक प्लस रूट तीन मीटर के बराबर हो जाएगी, जो कि हमारा बराबर हो जाएगा 50 गुणे एक प्लस रूट तीन का मान होता है एक दशमलव सात तीन दो, जो कि बराबर हो जाएगा 50 गुणे दो दशमलव सात तीन दो बराबर हो जाएगा एक सौ छत्तीस दशमलव छः मीटर, यानी दोनों के बीच की दूरी जो है वो हो जाएगा एक सौ छत्तीस दशमलव छः मीटर। तो हमारा सही उत्तर हो जाएगा ए ऑप्शन।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।